सर आज महराजा जी की जहनती आप लोग उने मनाई हैं तो क्या कुछ कारिकरम आपका था इसके बारे इंब्रीफ कीजिए आज पूरे भारतवर्स महराज अगर सेयं जी की जहनती बना रहा है और महराजी अगर सेयं जी जिस उदेश्य को लेकर चले थे उन्होंने अपने राज्य का capital symbol भी जो रखा था वो एक इट और एक रुप्या रखा था एक इट कार था है प्रतेक वैक्ति के रहने के लिए मकान हो एक रुप्या का मतलब है कि प्रतेक वैक्ति के रहने के लिए करने के लिए रोजगार हो, कारोबार हो, धंदा हो, ताके वो अपने जीवन ही आपन के लिए, उसके लिए कुछ ना कुछ करने के लिए काम हो, जिससे उसको अर्निंग आए, आज परतेक सरकार का भी यही करताव बनता है, कि वो परतेक आदमी के रहने के लिए मकान की व्यवस्ता करें, और परतेक आदमी के लिए कारोबार की व्यवस्ता करें, अब हमारे महापुरुष, महारिशी, भगवान, हमारे पूरवज भगवान, महाराज अगर सेंजी ने इस उदेश्यों के लिए के शुरुवात करी थी, तो आज हमारे समाज का तो सबसे बड़ा यह करताव बनता ह है, कि हम परतेक ऐसे कारिये करें, कि समा बाकी समाज के परतेक व्यक्ति के लिए हम रोजगार उत्पन करें, और यही हमारा जैनती बनाने का यही सिंबल देने का यही संदेश देने का पूरे समाज को यही है, कि हम इस परकार के कारिये करें, कि हमारे द्वारा किये कारिये को सेफ समाज के प्रतेग वैंटी को रोजगार में ताकि अपना जी होने आपने अपने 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 महाराजा अगर सेंजी जो हमारे पुर्वर्ज थे उन्होंने सबसे पहले समाजवाद का जो शिद्धानत है उसको अम्ली जामा पहना है था ये जो एक एट और एक समाज में उनकी जो परजा है उनके जो लोग है वो सभी समान रहें आर्थिक रूप से भी समाजिक रूप से भी तो जो समाजवाद का सी दान सारी दुनिया ने बाद में सभी देशों ना अपने सविदान में जो इसको अडॉप्ट करके आगे बढ़ाया है वो महाराजा अगर सहन जी महाराज जी की जो हमारे पुरवस्ते उनकी देन थी और हम ये विश्वास करते हैं कि बहुशे में भी अंतराष्टिय से तर पर जो सरकारे च्थे हैं और हमारे देश में विशेश तोर से इस सी दान्त को जो है वो लागू किया जाएगा इसका पूरन रूप को लेकर काफी महानकारे उन्होंने किये थे मरीश मंसल क्या तो इसको मैं सबसे पहले देश के चोते स्थम्प हमारे पत्रकार बंद होगे माध्यम से देश वासियों और प्रदेश वासियों को महराज अगर सैन जी की जहनती पर सभी को बदाई देता हूं हर दिक्शुम का महराज अगर सैन जी समाजवाद के सबसे बड़े परवर्त तक रहे उन्होंने सभी को समान रूप से देखा और एक समाज में मेसेज भी दिया कि हमें समानता के साथ रहना चाहिए यदि मैं कोई भी अत्ती चोक्ति नहीं इस बात को कहने में कि महराज अगर सैन जी ने जो विचार धारा अपनी बनाई थी के सभी को समान रूप से रहना चाहिए आज उसी का ही परिणाम है जो हमारे समाज में समाजिक समरस्ता है वो उसी की देन है साथ में मैं तो एक बात कहना चाहूँगा अपनी अगली पीडी को युवा साथियों को के वो महराज अगर सैन जी के दिखाए हुए रास्ते पर चले और उन्ने के कारिय करे महराज अगर सैन जी ने आपसी भाईचारे को जो बढ़ाने का काम किया था मैंसे महापुर्श देवता सवरूप महराज अगर सैन जी को नमन करता हूँ जैनती पर जै महराज अगर सैन की जैनती मनाई जा रही है महराज अगर सैन की सोच बहुत लंबी थी वो हर व्यक्ति को काम हर व्यक्ति का मकान सब्सक에서 Reproule जो आजमीन ने गाहन के नए उसको बराबर किया जाए दंसबति से कां मकान से बराबर किया जाए यह यह मत था एक पर अजम को आजमी एंगा माराजागर सहन जी की जहनती पर हार्दिक शुब काम नहीं और सभी को बगाई क्या 45 वी जहनती जो हमारे महाराजागरसेंजी की जहनती है उस जहनती को बड़ी दूमधाम से आज अगरवाल समाज ने जजजर में मनाया और उसका मैं अगरवाल समाज का बड़ा अभारी हूँ कि कही ना कही महाराजागरसेंज ने जो संदेश था कि सबी को एक सुत्र में पिरोने कारएं जो करते थे महाराजा गरसेंजी करते थे चत्रिय कुल में पैदा होतने के बाद भी उनोंने वैसे समाज को अपनाया कहीना कहीं उनके एक अच्छी सोच दी इसका मैं कायल हूँ अगरवाल समाज भी कायल है एक एट और एक रुपए का जो संदेश था वो पूरे अंतराष्ठे श्तर पर भी माना जाता है महराज अगरसेन समय-समय पर समाज के परती कार्य करते रहते थे एक बली-परथा चली हुई थी पशो की पशो की बली-परथा हवन में चलती थी उसका भी महाराजा गरसेंजी ने बड़ा विरोध किया मेरा कहने का मतलब यह है कि महाराजा गरसेंजी ना केवल मनुष्टों से प्यार करते थे बलकि पसुओं से पक्षियों से हर चीज से वो बहुत प्रेम करते थे आज हम उन्हें के सितांतों पर चलने का प्रियास करेंगे और मेरा सभी को एक वर फिर महाराजा गरसेंजी की जैनती पर आर्दिक शुब कामनाई और बदाई आज महाराजा गरसेंजी जैनती बड़ी अर्सों इलास के साथ अगरबल बहु बंदों ने बड़े खुशिश के साथ मनाई अगरसेंज चोक पर और महाराजा अगरसेंजी का जो संदेश था वो ये संदेश था महाराजा अगरसेंजी अगरवा में रहते थे अगरवा के अंदर जो भी आदमी परवेश करता था सबसे पहले उसको अगरोणा के अंदर एक लाख मकान होते थे और अगरोणा में जो आदमी प्रवेष करता था एक रुपया और एक हीट हर घर से महराजारगरस जी उस आदमी को दिला देते थे जिससे के उसके पास मकान बनाने के लिए लाख रुपे हो जगते थे और एक लाख हीट हो जगती थी जिससे वो बरुबर का बाई बन जाता था महराजागर सेंजी का एक ही संदेश था 36 कौम को जोड़ के रखे किसी से बेदवाव न रखे और समाज में उन्होंने यही करके दिखाया किसी प्रकार से भी कहीं भी और उन्होंने अमारे को यही संदेश दिया हमेशा उनका संदेश यही रहा कभी भी किसी जूर्त बंद आदमी को चीज की जूर्त पढ़ती है तो अपनी दो रोटी है तो उसमें से एक रोटी उसको जरूर खिलाने की कोशिस करो यही महराज अगरसेंजी का संदेश था अगरसेंजी जी ने हमारे अगरवाल समाज के लिए जो कारिय क्या वो चत्री होते हुए भी उन्होंने अगरवाल संस्ता की स्थाम में की उन्होंने अगरवाल में अपना केंदर बनाया मैं सरकार से यह लिवेदन करना चाहूंगा कि अगरवाद धाम को विशेज दर्जा देकर इसको दरसने स्थान बनाया जाए एक वर फिर से महराजागरसैन जयनती आपको सब को सुप कामना आए मैंने संकल्प लिया है कि मैं महराजागरसैन जी के नक्षे कदम पर चलू जया महराजागरसैन नहीं कि हम सब अगरवाल भाईयों को एक घ्टा एक जूट संकल्प लेके आगे बढ़ना है साथ हमें समाज को एक जूटता के साथ आगे बढ़ाना है और हमारे को न्याए प्रिजानाली में भी सरकार का साथ देते हुए से योग करना है धन्यवाद महारा जगरसेन की जय है